सो हेलो गाइज माइन में वेल्ग आम इस वाले का रूपर आपको नहीं किया है या फिर आप उसको कर पा रहे हो तो कैसे करेंट करना है बहुत सारे सेटिंग के उसमें दिये गया है है और अगर आपका स्मार्ट वाच फिट प्रो एप से चलता है तो आज का इस वीडियो आपके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो मैं आपको फिट पो एप से जो भी फीचर सब यूज कर सकते हो उसके बारे में बताऊंगा और अगर यहाँ आपकोस वैप लिखर में और सब्सक्राइब Pak तो सबसे बसक्राइब नोगया पर आपकर जाकर की कि अच्च पर करना यह आप करना चाहते हो UK Yeah queer कर सकता हो जैसे बाष्छ को करते इसके बाद सबसे पहला है आपको मिलता है राइस टुह आप देख सकतो यह यह traब रेगसे तो कि यह रिस यूपर आप करते हो और अगर आपका वर्च's की इस्ट में है तो आप आप जब भी रिस्ट खुमाओगे तो आपका जो वाच इसमें लाइट जलेगा और आप बहुत ही आशने से इसका जो भी टाइम बगरा है जो भी आप देखना चाहतो आप यहां पर देख सकतो बस आपको रिस्ट खुमाना है और आपको वाच को टच भी नहीं करना है आप बहुत ही आशने से इसका टाइम बगरा देख पाओगे तो एक बहुत ही अच्छा फीचर है इसको आप बहुत ही आशने से यूज़ कर सकतो बस आपको यहां पर ऑन कर देना है और इसका आप टाइम भी लगा सकतो कब तक कब कौन सा टाइम में आपको यह वाला फीचर चा सबस्क्राइब करते हैं तो यहां पे प्लस वाले चैंट के लुशत कर सकते हैं विह कर सकते हैं पर एक तुछ रिमाइंडर राफ स्मीड करना है सबस्क्राइब है काम कर रहे हो और बार बार अगर आपको reminder चाहिए तो आप यहां पर reminder लगा सकते हो दोस्तों उसके बाद आप यहां पर देख सकते हो find का option मिल जाते इस पर आप क्लिक करते हो तो आपका वाच है उसमें vibration होगा अगर आप वाच को कहीं पर रखके फूल गए हो और अगर आपका वाच कनेक्ट है फोन से तो आप यहां पर यहां पर फोटो क्लिक कर लेगा तो बहुत दोस्तों ने यह भी comment किया था कि भाई हम क्या हमारे phone का जो camera है इसको हम यहां पर यूज कर सकते हैं या नहीं तुस्तों नहीं आप यहां पर अगर आपको यूज़ करना यह वाला feature तो आपको यहां पर यहां पर आप पर जाकर रिमोट सेटर को यहां पर ओन करना है उसके बाद इसी camera से आप इसको खीच सकते हो तो अगर आपका phone का camera app को अगर आप on करते हो तो यह जो option है काम नहीं करता है यहाप आप देख सकते हो यहाप अगर आप टच करोगे तो आपका जो वह अच्छ है वह कोई भी काम नहीं करेगा तो अगर आपको यह वाला feature यूज करना है तो आपको फीच प्रो एफ से ही आपको camera को on करना पड़ेगा और आपको कोई फोटो अगरा खीचना है तो आप यहाप खीच पाओगे यहाप देख सकते हो तो आपका phone का जो एफ है camera उसको अगर आप आप करते हो तो आप इस वाले feature को यूज नहीं कर पाओगे त यहाप अगर आप जाओ तो यहाप बॉहसरे option मिल जाता है जैसे की call reminder को क्लिमाइनर नहीं कर देना में रहे वक् قांशे कर देना उसके बाद फिर से अगर आप करते हो तो आपका प्रॉब्लम में वो सॉल्ब हो जाएगा उसके बाद अगर आपको कोई भी स्योशल मीडिया का नोटिफिकरिशन चाहिए तो इसको भी आप यहां पर आप कर सकतो और आप देख सकतो अपने वाच में जो भी चाहो आप यहां कर सकते हो टूइटर फेस्बूक या फिर जो भी सुसल मीडिया आप यूज़ करते हो उसका नोटिफिकरिशन आप यहां पर बहुत ही आसानी से देख पाऊगे दोस्तों यहां पर और यहां पर नाम और नंबर लिख देना है और इसको कर देना है और आपका जो सपोर्ट नहीं करता है इसलिए ही नहीं आए घाए तो इंग्रिश में आप लिखते हो तो आपका जो नंबर हो यहां पे आ जाएगा जैगा आपको यहां पर कॉल करना है किसे करना चाहरो आप यहां पर कॉल कर पाओगे और उसके बाद आपको यह पोर भी ऑप्शिन मिल देख सकतो डाइल सेटिंग में जाके आप इसका जो वाच्पेस से वह चेंज कर सकतो बहुत सरे वाच्पेस आपको लगाना है तो आपको इस पर क्लिक करना है और आपका जो वाच्पेस से दोस्तों यहां पर अप्गेड हो रहा है और जैसे यह कंप्रिट हो जाएगा यहां पर जो वाच्पेस हमने यहां पर देखा तो यहां पर आ जाएगा तो ऐसे जो है आप अपने वाच्पेस में वाच्पेस बगरा चेंज कर सकतों यहां पर बहुत सरे वाच्पेस मिल जाता और एक जो वाज़ेसे से दोस्तो यह अबडेट होते रहते हैं तो बहुत सरा वाज़ब्र स्कॉप्षिन आपको यहां पे मिल जाते आप कोई भी अगर फोटो लगाना आपको अपने खुद का अगर फोटो लगाना तो आप यहां पर चेंज करके आप यहां पर अपना कोई भी फोटो बगला यहां पर सेलिक कर सकतों और उसके बाद उसको यहां पर लगा सकतों दोस्तों उसके बाद आपको यह पर रहा आकर आप जो है भाइवेशन सेटिंग को यहां पर ओन आफ कर सकतो और यहां पर आपको ओटी अप्ग्रेड अगर रहेगा तो आप यहां पर यूज कर सकतो बैक्ग्राउंड सेटिंग जो भी आप करना चाहते हो तो आप यहां पर बैक्ग्राउंड भी सेटिंग कर सकतो कस्टमा लेते हैं थोड़ा तो ऐसे आप जो है बैक लाइट टाइम को तीन मिडिर तक कर सकतो और उसके बाद आपको यहां पर और भी बहुत सरे उप्षिन मिल जाते हैं सबसे पहला आप यहां पर देख सकतो तो इसको यूज़ कर सकतो गूगल एसिस्टिन को यूज़ कर सकतो आप यांप मिल जाता है तो तो तीन यहां परिको आखल बनेगोजे मिल जाते हैं लेकिन काम का कोई भी नहीं है और इसमें सबस्क्राइब सथे टाइम दिर टेंड ताइम बैक टू डाइख destroying crown थो यहां तो यहांप्यां मेनू इसको चेंज कर सकतो थोड़ा चोटा या बढ़ा कर सकतो इसको यूस करके आप इसका सब्सक्राइब यहां पे कर सकतो इसको अगर आप डबल क्लिक करते हो तो आपको डबल क्लिक करना है और आपका जो मेनू स्टायल है यहां पर होते रहेंगे तो ऐसे जो है आप इसको यूज कर सकतो इसमें हाटेट मोनिटर बगरा का ओप्षिन तो आपको यहां पर मिली जाते हैं तो ऐसे बहुत सरी चीजियों को आप यहां पर यूज कर सकतो कुछ इस तरह से आप जो अपने स्मार्ट वाच का जो भी प्रॉब्लेम से उसको आप स्वाल कर सकतो जो भी चीज हैं उसको मैंने यहां पर बताने की कोशिश की फिर भी अगर कोई भी चीज अगर रह गया तो आप जरूर कमेंट करना उसके उपर अगर मैं वीडियो बना सक